ऑडियो टू, हम खाना क्यों खाते हैं? जब से हम जन्म लेते हैं, शरीर को शक्ति की आवश्यकता होती है। शक्ति के दो प्रमुख स्रोत हैं, पहला नींद और दूसरा भोजन। नींद तो अनिवार्यतः सबको लेनी ही पड़ती है। एक दो दिन भी कम हो गई तो शरीर हाथ के हाथ उसको पूरा करने को मजबूर होता है। भोजन हम दो कारणों से करते हैं, पहला शक्ति के लिए और दूसरा स्वाद के लिए। आरंभ से ही शक्ति और स्वाद में कुश्ती चलती है और देखा गया है कि इस कुश्ती में स्वाद जीतता है और शक्ति पीछे रह जाती है। कई चीज़ें तो हम केवल इसलिए खा पी लेते हैं कि वे स्वादिष्ट लगती हैं, चाहे उनमें शक्ति है या नहीं, चाहे वे अंततः नुकसान ही करें। कहने को तो हम कहते हैं कि हम जीने के लिए खाते हैं, पर वस्तुतः यह पाया जाता है कि हम खाने के लिए जीते हैं। हम खाना पका कर क्यों खाते हैं? यो तो हम कहते हैं कि खाने की वस्तुओं में कई कीड़े इत्यादि रहते हैं, अतः हम उसे पका कर खाते हैं, पर मुख्यतः स्वाद के लिए पका कर खाते हैं। यद्यपि हम जानते हैं कि पकाने से भोजन की पौष्टिक निश्चित रूप से कम हो जाती है, फिर भी स्वाद व सुविधा के लिए हम पका कर ही खाते हैं। हमें क्या-क्या खाना चाहिए, आइए देखते हैं। कार्बोहाइड्रेट। कार्बोहाइड्रेट के लिए अनाज जैसे गेहूं, चावल, जौ, बाजरा, ज्वार, मकई इत्यादि 50 से 60 प्रतिशत। प्रोटीन। प्रोटीन के लिए दाल, मूंगफली, सोयाबीन, दूध इत्यादि 15 से 20 प्रतिशत। चर्बी के लिए तेल, घी अथवा वे पदार्थ जिनसे तेल निकलता है जैसे मूंगफली, नारियल, तिल, सरसों इत्यादि 8 से 10 प्रतिशत। खनिज लवण के लिए साग सब्जी एवं फल शेष उचित मात्रा में। विटामिन और संतुलित भोजन। हमें कितना और कब खाना चाहिए? एक सामान्य व्यक्ति को हर रोज लगभग 2000 कैलोरी का भोजन करना चाहिए। जिस व्यक्ति को शारीरिक श्रम अधिक हो वह 10 से 20 प्रतिशत अधिक अर्थात 2200 से 2400 कैलोरी खा सकता है। जिनका शारीरिक श्रम कम हो उन्हें 10 से 20 प्रतिशत कम अर्थात 1600 से 1800 कैलोरी का भोजन पर्याप्त है। पर अक्सर कैलोरी का माप रख पाना आसान नहीं होता। अतः दूसरा नियम यह अपनाया जा सकता है कि जितनी भूख हो उससे कम खाना चाहिए, या दूसरे शब्दों में खाते खाते भारी लगने लगे उससे पहले खाना छोड़ देना चाहिए। कब कब खाना चाहिए? सामान्य व्यक्ति को दिन में दो समय का भोजन पर्याप्त माना जाता है। श्रमशील लोगों को प्रातः व्यायाम के बाद पौष्टिक नाश्ता चाहिए। उसके लगभग 4-5 घंटे बाद दोपहर का भोजन, उसके 3-4 घंटे बाद हल्का सुपाच्य नाश्ता जिसमें फल, सलाद या अन्य चीज़ें हो सकती हैं, और शाम को सूर्यास्त के आसपास सोने से 2-3 घंटे पहले हल्का भोजन श्रेष्ठ माना जाता है। सुबह उठते ही उषापान, पानी पीना, दोपहर में भोजन के कुछ देर बाद छाछ तथा रात में सोने से पहले उष्ण दूध पीना अमृत सरीखा माना गया है। अच्छा स्वास्थ्य कैसे हो? अच्छे स्वास्थ्य के लिए तीन चीजें मुख्य होती हैं।
पहला भोजन, दूसरा व्यायाम और तीसरा आराम। यदि अच्छे स्वास्थ्य का पूरा पेपर 100 नंबर का हो तो भोजन, व्यायाम और आराम तीनों सेक्शन 30-30 नंबर के माने जा सकते हैं। 10 नंबर ग्रेस मार्क्स दवाई वगैरह का रख सकते हैं, जो किसी सेक्शन में थोड़ी लापरवाही हो जाए तो काम में ले सकते हैं। पास होने के लिए हर सेक्शन में, अर्थात भोजन, व्यायाम और आराम में तीनों में पास होना जरूरी है। यह नहीं कि भोजन में तो 25 से 30 नंबर ले आए और व्यायाम आराम में 5 से 4 नंबर लाए, इस तरह पास नहीं हो सकते। तो स्वस्थ रहने के सरल उपाय क्या हैं? पहला, जल्दी उठो और तीन चार मील चार से छह किलोमीटर रोज टहलो। संभव हो तो शाम को भी थोड़ा टहलो। दूसरा, टहलते समय नाक से लंबी लंबी साँसें लो तथा यह भावना करो कि टहलने से आप अपने स्वास्थ्य को संवार रहे हैं। तीसरा, टहलने के अलावा दौड़ना, साइकिल चलाना, घुड़सवारी, तैरना या कोई भी खेल कूद व्यायाम के अच्छे उपाय हैं। स्त्रियाँ चक्की पीसना, बिलोना बिलोना, रस्सी कूदना, पानी भरना, झाड़ू पोछा लगाना आदि घर के कामों में भी अच्छा व्यायाम कर सकती हैं। रोज थोड़े समय बच्चों के साथ खेलना, पंद्रह बीस मिनट खुलकर हंसना भी अच्छे व्यायाम का अंग है। चौथा, प्रातः टहलने के बाद भूख अच्छी लगती है। इस समय पौष्टिक पदार्थों का सेवन करें। अंकुरित अन्न, भीगी मूंगफली, आंवला या इससे बना कोई भी पदार्थ, संतरा या मौसमी का रस अच्छे नाश्ते का अंग हो सकते हैं। पांचवा, भोजन सादा करो एवं उसे प्रसाद रूप में ग्रहण करो। शांत, प्रसन्न और निश्चिंतता पूर्वक करो। उसे अच्छी तरह चबा चबा कर खाओ। खाते समय बातें ना करो, ना हंसो। एकाग्रचित होकर भोजन करना चाहिए। छठवां, भूख से कम खाओ अथवा आधा पेट खाओ। चौथाई पानी के लिए एवं चौथाई पेट हवा के लिए खाली छोड़ो। सातवां, भोजन में अंकुरित अन्न अवश्य शामिल हो। अंकुरित अन्न में पौष्टिक एवं खनिज लवण गुणात्मक मात्रा में बढ़ जाते हैं। इनमें मूंग सर्वोत्तम है। चना, अंकुरित या भीगी मूंगफली, इसमें थोड़ा मेथी दाना एवं चुटकी भर अजवाइन मिला लें तो यह कई रोगों का प्रतिरोधक एवं प्रभावी इलाज है। आठवां, मौसम की ताज़ा हरी सब्जी और ताज़े फल खूब खाओ। जितना हो सके कच्चे खाओ, अन्यथा आधी उबली हुई तथा कम मिर्च मसाले की, कम खटाई की सब्जियाँ खाओ। एक ग्रास रोटी के साथ चार ग्रास सब्जी के अनुपात का प्रयास रखो। नौवां, आटा चोकर समेत खाओ, संभव हो तो हाथ का पिसा हुआ खाओ। जौ, गेहूँ, चना, सोयाबीन का मिस्सी रोटी का आटा सुपाच्य एवं पौष्टिक होता है। पौष्टिकता की दृष्टि से रोटी में हरी सब्जी, पालक, मेथी, बथुआ आदि पत्तीदार सब्जियाँ मिलाकर बनाएँ, खाएँ। दलिया खिचड़ी में भी पत्तीदार एवं हरी सब्जियाँ मिलाकर पौष्टिकता बढ़ाई जा सकती है।
सब्जियों के सूप का नित्य सेवन पौष्टिक एवं हल्के भोजन का अच्छा अंग हो सकता है। दसवां, भोजन के साथ पानी कम से कम पियो। दोपहर के भोजन के एक घंटे बाद पानी पिए। भोजन यदि कड़ा हो और रूखा हो तो दो चार घूंट पानी अवश्य पिए। ग्यारह, प्रातः उठते ही खूब पानी पियो। दोपहर भोजन के थोड़ी देर बाद छाछ और रात को सोने से पहले उष्ण दूध अमृत समान है। बारहवां, दिन में कम से कम दो लीटर पानी अवश्य पियो। तेरहवां, धूम्रपान, मादक पेय पदार्थ जैसे जर्दा, गुटखा, सॉफ्ट ड्रिंक जैसे कोका कोला, पेप्सी इत्यादि, शराब सर्वथा छोड़ दो। चौदह, चाय, कॉफ़ी आदि के स्थान पर सादा ठंडा या गुनगुना पानी, नींबू पानी, छाछ, गाजर, पालक, चुकंदर, लौकी, टमाटर इत्यादि सब्जियों का एवं मौसमी या संतरा, पपीता इत्यादि फलों का रस उपयोग में लाया जा सकता है, लाभकारी होता है। डायबिटीज़ के रोगी को शक्कर या उससे बने पदार्थों से पूर्ण परहेज करना चाहिए। फलों में अधिक मीठे फल का सेवन कम करें, फल के रस के बजाय फल खाएँ। सोलह, दाना मेथी और करेला डायबिटीज़ की रामबाण दवा है, इनका रोज उपयोग करें। दाना मेथी रोज 18 से 24 घंटे पानी में, जहाँ तक संभव हो सके मिट्टी के बर्तन में भिगोएँ। दूसरे दिन सुबह नाश्ते के पहले या बाद में दाना मेथी पानी पी लें। दाना मेथी अंकुरित कर सलाद में या नमक नींबू लगाकर भी खा सकते हैं। सूखा दाना मेथी या चूरा लेने पर गर्मी कर सकता है। सत्रह, भोजन में स्वाद बढ़ाने वाली चीज़ें जैसे मिर्च, प्याज, लहसुन, खटाई इत्यादि का प्रयोग कम से कम करें, हो सके तो छोड़ दें। अठारह, रोज शाम निवृत्त हो जाने के बाद दिन भर में किए गए अपने पुरुषार्थ से किए गए कामकाजों की सफलता अथवा असफलता प्रभु को समर्पित कर निश्चिंत होकर जल्दी सोएँ ताकि सुबह भोर में उठ सकें। चरक संहिता से उद्धृत भोजन करने के दस अनमोल नियम। पहला, उष्ण आहार लें। भोजन, गर्म भोजन से जठराग्नि तेज होती है, भोजन शीघ्र पचता है। दूसरा, स्निग्ध आहार लें। स्निग्ध भोजन शरीर का पोषण, इंद्रियों को दृढ़ और बलवान बनाता है। तीसरा, मात्रा पूर्वक आहार लें। पाचन शक्ति के अनुकूल उचित मात्रा में भोजन स्वास्थ्यवर्धक होता है। चौथा, पचने पर आहार लें। पहले खाया पचने के बाद भूख लगने पर ही दूसरा भोजन करें। पांचवा, अविरुद्ध वीर्य वाले आहार लें। परस्पर विरुद्ध वीर्य गुण शक्ति का भोजन रोग उत्पन्न करता है। छठवां, अनुकूल स्थान में आहार लें। मन के अनुकूल स्थान में मन के प्रिय पदार्थों का सेवन करें। सातवां, जल्दी जल्दी आहार ना लें। जल्दी भोजन करने से लार ठीक से न मिलने के कारण भोजन के पाचन में विलंब होता है। आठवां, बहुत धीरे धीरे आहार न लें। धीरे धीरे रुक रुक कर भोजन करने से तृप्ति नहीं होती। आहार ठंडा तथा पाक विषम हो जाता है। नौवां, एकाग्रचित हो आहार लें। ऐसा करने से भोजन भली भांति पचता है और अंग लगता है। दसवां, आत्मशक्ति के अनुसार आहार लें। यह आहार मेरे लिए लाभकारी है या हानिकारक है, विचार करके अपनी शक्ति के अनुकूल मात्रा में लिया भोजन हितकारी होता है।